कर दोस्तों चलिए आज हम थाल पूस बनाना बताते हैं तो जिसमें हमारा यह दो कलर का उन लगेगा फोर्क लाएका और यह 9 नमबर की क्रोशिया चलिए शुरू करते हैं पहले कि पहले हम गाठ ले करके दस चिन दे लेंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौर दस अब इससे राउंड कर लेंगे ऐसे और इसमें हम फिर तीन चैन लेंगे और अब इसमें हमें डबल क्रोशिय बनाना है तो इसमें हमारा डबल क्रोशिया 32 रहना चाहिए देखिए ऐसे ही हमारा डबल क्रोशिय बनेगा पूरा राउंड हमारा 32 रहना चाहिए देखिए यह पूरा राउंड हम कर लिए हैं अभी से हम यहां जॉइंट कर लेंगे यह हमारा पूरा 32 सुरू में चैन लेकर के जो तीन चैन लिए थे इसको लेकर के 32 हो गया है फिर यहां हम चैन लेंगे एक दो तीन तीन चैन लेने के बाद यहीं पर हम चार डबल क्रोशिय बनाएंगे तो यह चैन लेकर के हम चार डबल क्रोशिय हमारा हो जाएगा तीन और बनाएंगे तो और फिर हमें चार डबल क्रोशिय छोड़ करके यहां पर हम फिर डालेंगे तो इसमें हम पहले चैन लेंगे दो चैन लेना है ऐसे उसके बाद चार एक दो तीन चार छोड़के हमें एससे चार छोड़के दो दो चार चार छोड़के फिर हम चार डबल कुरूशिया यहां बनाएंगे एक दो कि तीन और यह हमारा चट ऐसे ही हम पूरा राउंड बनाएंगे हाँ हो दो चैनलेंगे और फिर कि दो उखूबा बनाना है च्रेंब चार लीन थे कर लिए अब इसे फिर हम यहां कि जोइंट करेंगे और यहां पर हम इस बीच में हम ऐसे ही पहुंचाएंगे बीना फंदाल लिए हुए अब यहां पर हमें है चार डबलकुष्या बनाना है जालना है है ही three double क्रोश्या के सामने हूं में चार को स्थिय बीचि दालना है अजुआ है है साथ बीच में हम शाबबल क्रोश्या बनाएंगा और उसके बासे फिर है यहां पर हम एक चैण लेकर के इस दो के बीच में हम साथ डबल क्रूशिय बनाएंगे ऐसे एक दो तीन चार पाँच छे एक साथ एक चेन लेंगे और फिर चार के सामने हम चार बिनेंगे यह भी राउंड हमारा ऐसे ही पूरा होगा एक चेन लेना है साथ डबल क्रूशिय बनाना है और फिर एक चेन लेना है है और चार डबल क्रोशिय बनाना है ऐसे ही पूरा राउंड हमारा बनेगा देखिए देखिए हम राउंड पूरा कर लिए हैं और फिर इसे हम यहां जॉइंट करेंगे और फिर हम हम यहां भी चार डबल क्रोशिय बनाएंगे एक दो चैन लेकर यह चार हो गया फिर हम एक चैन लेंगे और हम इस बीच में हमें हमें इस बीच में हमें ही decía रहां जहां बनाए हैं उसके उपर साथ दबल क्रोशिया ही बनाना है लेकिन बीच बीच में इक चेन हमें लेना है लेखिए एक डबल क्रोशिया को बड़ फिर एक चेन फिर दूसरा टबल क्रोशिया फिल एक चैन तीम चैन फिल दबल कुरोशियर फिल चैन फिल दबल कुरोशियर फिल चैन मिचार के सामने चार ही डबल कुरोशियर बनाना है ऐसी चार के ऊपर चार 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 चलते जाएंगे और यह हमारा ऐसे फ्लावर डिजाइन तयार होगा कर दो देखिए यह राउन भी पुरा कर लिए अब हम यहां पर चार डबल कुरोशियर बिनने के बाद यह एक चैन लिए हैं अब इसमें हमें जो हम एक एक चैन बीच में लिए हैं ऐसे जाली में जाली बनाया है तो इसमें हमें तीन डबल कुरोशियर ऐसे बनाना है एक चैन लेना है उसके बाद से हर चैन में हमें तीन डबल कुरोशियर अब इसके बीच में हमें चैन नहीं लेना है यहां बस एक लिए हैं उसके बाद से हां डबल क्रोशिय हर चैन के बीच में हमें तीन तीन डबल क्रोशिय बनाना है ऐसे ही पूरा राउंड हमारा बनेगा देखिए यह हमने तीन डबल क्रोशिया यहां हर चैन के बीज बीज में बनाया है यहां ऐसे हमारा यह डिजाइन तैयार होगा और इसके बाद फिर हम यहां चार डबल क्रोशिया बनाएंगे चार के उपर और ऐसे हम पूरा यह राउंड पूरा करेंगे देखिए हम यह राउंड पूरा डिजाइन कर लिए हैं अब यहां पर हम फिर यही डिजाइन यही से फिर सुरुगात करेंगे तो हमें यहां पर केवल चैन बढ़ाना है और जैसे यह बनाया है वैसे ही यहां भी बनाते जाना हैं तो हम यहां पर हम देखिए यह हमारा पूरा टोटल 18 डवल क्रोशिया है गिन करके दिखाते हैं एक यहां उपर से दिखाए देगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा इस दिखाते हैं तो यहां हमें नौ के बीच में यहां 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 आ रहा है इस बीच में हमें दो डबल क्रोशिया बनाना है, तो यहाँ पर हम ऐसे चैन लेकर नापेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, यहाँ हम ऐसे नाप रहे हैं, कि हमारा कहां तक नो डबल क्रोशिया आता है, तो यहाँ तीन, तीन, चार, तीन, नो, यहाँ आ रहा है, तो हम ऐसे नापेंगे तो नहीं अभी हो रहा है, खिचाव पर जा रहा है, यह शिकुरा ना जाएगा थालकोस में, इसलिए हम अभी यहाँ दो चैन और लेंगे, एक, दो, तो यह हम साथ चैन पहले लिए थे, अब नौ चैन हो गया है, और अब हम यहाँ पर दो डबल इसे बना देंगे, देखिए, ऐसे हमारा यह शिकुरेगा नहीं, और फिर हमारा डिजाइन, दुसरा लाइन, डिजाइन कर तयार हो जाएगा, तीन, चार, पांट, छै, साथ, आर, नौ, अब ऐसे ही हमें, नौ चैन ले करके, और फिर बनाते हुए चले जाना है, जैसे पहले राउंड में हमने बनाया था दिजाइन के सुरवात में वैसे ही यहां पर भी बनेगा पहले दो डबल क्रोशिया फिर दूसरे राउंड में चैनल लेकर बनाना है हमें ऐसे ही हमारा कि दिखिये ऐसे ही हमारा बनेगा कि देखिये यह राउंड हम पुरा कर लिये हैं यहां तक इसमें हमाला यह सिकुरना नहीं चाहिए चैन अगर चैन शिकुड़ेगा इस शिकुड़न थालपोस में आ जाएगा इसी लिए हम कर रहे हैं कि यहां पर हमें नाप करके ही चैन लेना है अब इसे हम यहां पर नौ चैन लिए हैं तो अब साथ चैन लेंगे क्यूंकि यहां पर हमें अब साथ डबल क्रोश्य बनाना है तो इसे लिए यहां पर कम किया जाएगा एक दो तीन चार पांट चैन लेने के बाद यहां पिर यहां साथ डबल क्रोश्य ही बनाना है और फिर हमारा दूसरा ओला डिजाइन दे चालू हो जाएगा ऐसे ही हमें इसके ऊपर बनाते जाना है चार हुआ पांच चैन एक साथ हो गया तीन तीच हैक साथ और यहां फिर साथ चैन लेंगे साथ चैन लेने के बाद फिर यहां चार डबल क्रोश्य ही दुखिए ऐसे पूरा राउंड तैयार करना है ऐसे हमें यह डिजाइन बनाना है चलिए बना करके दिखाते हैं देखिए अब हम फिर यह दूसरा राउंड तीसरा राउंड डिजाइन के चल कर रहा हैं तो यहां पर भी हम साथ ही चैन लेंगे दो तीन चार पांच छे साथ यहां भी साथ ही चैन लेकर के हमें यह एक प्रोसिया और एक चैन लेकर के बनाना है यहां ऐसे ही यह राउंड पुरा करना है देखिए यह ऐसे ही बनेगा हमारा यहां ऐसे फिर पूरा राउंड करेंगे हम और ऐसे ही चैन लेकर के हमें बनाते हुए चले जाना है देखिए हमने यह राउंड पुरा कर लिया है अब यहां पर हमें यह डिजाइन जो है वह यहां पर भी बनाना है यहां जहां चार डबल क्रोशिया हमने बनाया था तो इसलिए हम यहाँ पर भी अब सुरू करेंगे तो पहले हम यहाँ चार डबल क्रोशिय बनाते थे अब इस बार हमें आठ डबल क्रोशिय बनाना है तो देखिए कैसे हम बना रहा है यहाँ यह हमारा एक हुआ यह दो यह तीन और यह चार हमने बना लिया चार बनाने के बाद फिर हमें दो चैन लेना है दो चैन लेने के बाद फिर हम इसी में चार डबल क्रोशिय बनाएंगे कि ऐसे कि तीन हो यह हमारा चार हो गया अब फिर हम यहाँ पर पांच चैन लेंगे एक दो तीन चार पांच और फिर इस डीजाइन में हमें जैसे पहले बनाया है यहां तीन तीन डबल क्रोशिय इसमें बनाना है तो ऐसे ही यहां भी बनाएंगे कि यहां पर हमें याद रखना है जहां यह डीजाइन खता होता है वहीं पर हमें यहां भी शुरू करना है तो यह राउंड अब पूरा करते हैं देखिए यह राउंड हमारा पूरा हो गया अब हम यहां पर इससे जॉइंट कर देंगे यहां ऐसे जॉइंट करने के बाद हम इसको हमारा कट हो जाएगा यह धागा अब हम दूसरा कलर लगाएंगे इसमें और अब फिर हमारा डिजाइन शुरू होगा तो अब हमारा यहां भी डिजाइन शुरू होगा और इस पर तो यहां यह चलते ही जाएगा और यहां से भी हमारा चालू होगा तो पहले हम यहां पर अब यहां पर हमें चार क्रोशिया जो हमें बनाया है और इधर चार क्रोशिया बीच में दो चैन तो यह चार क्रोशिया के ऊपर हमेरा चार क्रोशिया ही बनाएगा और यह शुरू करते हैं नहीं अब यहां हम दो चैन लेंगे और फिर दो डबर क्रोशिया यहां बनाएंगे फिर दो चैन लेंगे और फिर यहां पिचार क्रोशिया अब फिर हम यहां जैसे यहां नौ चैन लिए थे वैसे ही इसे भी हम नापेंगे और उसके बाद से चैन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ ऐसे अब इसको हम ऐसे नाप लेंगे तो यह हमारा आजा रहा है तो यहां नौ के बीच में हमें बनाना है यहां अठारा है तो नौ आधा हुआ तो आधा के बीच में हम यह फिर यहां दो डबल क्रोशिय बनाएंगे और फिर हम वैसे ही नौ चेंज लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ नौ के बाद फिर हमें यहां डिजाइन बनाना है तो यहां पर हम फिर ध्यान देना है यहां पर चार के बीच में हमें चार रखना है देखे, यह हमारा ऐसे ही बन करके तैयार होगा ऐसे पूरा राउंड बनाते हैं Quand देखे और धिर ध्यान में आ गए हम यहां पर हम जैसे पहले रखने हम्दे हैं यह नीचे वारा डिजाइन बनाने में किये थे, वैसे ही हमें यहां भी करना है, यहां में दो चैन लिया है, फिर एक चैन लिया है, वैसे ही यहां भी हम दो चैन लिया है, दो डबल क्रोशिय बनाया है, दो चैन लिया है, और अब इसके उपर एक चैन ले करके, फिर हम यहां बहुत बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी तयार होनेया हाँ ये पेसे ताहलेगेद मेड़त मौ believed और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए कि अच्छे से अच्छे वीडियो आप तक पहले ही पहुंच सके तीज तीछा एक साथ बना लिया हमने फिर एक चैनल लेंगे और फिर यहां चार डबल प्रोश्य अबनाएंगे देखिए यह हमारा ऐसे ही पुरा चलिए अब इस लाइन को भी पुरा तयार करके इस फूल को दिखाते हैं देखिए यह हमने यहां तक तयार कर लिया है ऐसे ही आप जितना बड़ा गनाना चाहते हैं अत्ता बड़ा इसको जैसे हमने यहां से फिर यहां पर दो कर दिया है यह चार डवल प्रोशिया को यहां पर दो भाग में बाट दिया और उसके बाद से यहां फिर डिजाइन निकाल दिये वैसे यह फिर इसके उपर से यह हर जहां जहां चार चार डवल प्रोशिया बना हुआ है यहां पर हमारा फिल यहां से अलब हो जाएगा और एक डीजाइन यहां सेत्यार हो जाएगा और आप जितना बड़ा बनाना चाहती हैं बना सकती हैं मेज पोस थाल पोस कुछ भी अब इसको हम यही पर खतम कर रहा है तो इसको हम काट देते हैं और इसका जालर लगाने के लिए हम अब फिर इस कलोर को लगाएंगे तो इसमें चेने स्टीच बनाएंगे हम अब यहीं से ही सुरू करेंगे और हमें चेन लेना है तो 20 चेन लेना है एक दो तेन चार पांच शे साथ काट नग तस सौरी 20 नहीं हम 15 ही लेंगे क्योंकि हमें इसमें यहां से यहीं तक जाना है इसके बाद सिर्फिक यहां पर हम बानेंगे तो अभी 10 चेन हुआ है एक दो तेन चार पांच 15 चैन हमने ले लिया अब इसको हम यहां पर ऐसे ऐसे हमें पराना है और उसके बाद फिर 15 चैन लेंगे हम ऐसे ही पूरा राउंड करेंगे यह फिर हम इसमें आएंगे ऐसे हमारा यह जाला बनेगा इसमें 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 आएंगे देखिए हमने यह चैन इस्टिच बना लिया है अब इसमें हम किनारे से फिर सुरू करते हैं जाला बनाना इसमें पहले ऐसे बांग देंगे बनने के बाद फिर हम दस चैन ले रहे हैं पांट चैन लेने के बाद हम इसको फिर ऐसे राउंड कर देंगे दो चैन ऊपर हम इसमें क्रोश्य भी नेंगे यह हमारा एक दो तीन चार पांट छै साथ साथ क्रोश्य हो गया अब इसे हम ऐसे क्रोश्य को ऐसे डाल करके और ऐसे यहां पर बांग लेते हैं बांने के बाद फिर हम साथ चैन लेंगे एक दो तीन चार पांट छै और साथ हम दे लिए तो यह बराबर हो गया दोनों देखिए अब हम दूसरे वाले में फिर यहां इसे बांग देंगे हमारा यह ऐसे रिजाइन तयार होगा जहलग का फिर वैसे हम दस चैन लेंगे दो तीन चार पांट छै साथ आठ नो दस और फिर इसे ऐसे फंदा लेकर के यह तीसरे वाले में हम ऐसे बुसा रहे हैं और फिर हमारा यहां पर साथ डबल प्रोशिया एक ही चैन में हम बार बार डाल करके साथ डबल प्रोशिया बना रहे हैं ऐसे और बनाने के बाद इसे हम ऐसे करके बांध लेंगे यह हमारा बन गया फिर वैसे ही साथ चैन देंगे एक दो तीन चार पान चैन साथ चैन देने के बाद ऐसे बराबर में आ गया तो हम फिर इसमें बांध देते हैं ऐसे ऐसे ही हमारा फुरा थाल पुष बन करके तयार होगा देखिए यह हमारा ऐसे जालर बनेगा ऐसे ऐसे यह जालर हम बनाते हैं आपको यह वीडियू कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं चलिए अब अपना वीडियो हम यही पर खदम करते हैं वीडियो देखने के लिए थैंक यू प्रश बनाट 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 दमास्टी।